Hello guys, welcome back to my channel. My name is Shivani Sharma. Now today I am going to sharing the topic that is kinematics in two dimension. This is the part of dynamics. हमारी mechanics की बुक्स के टू पार्ट होते हैं, यानी एक मैकेनिक बुक होती है हमारी Math की, इसमें हमारे टू पार्ट्स होते हैं। First is stats and second is dynamics. तो स्टेट्स के ऊपर भी मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई हुई हैं और ये dynamics के ऊपर है। Dynamics के भी कई videos मैंने आपको बनाई हुई हैं, तो ध्यान से आप जाकर उन्हें देख लीजिएगा ताकि आपको dynamics भी बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाए। Now the topic is radial and transverse velocities and acceleration. Radial and transverse velocities and acceleration. मुझे आपको सिंपली इसमें बताना क्या है कि रेडियल और transverse velocities होती क्या हैं। एक्चुअली गाइस ये पॉइंट ऑफ व्यू से बनाई गई है, एग्जाम के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाई गई है, तो मैं सिर्फ उतना ही बताऊंगी जो हमारे क्वेश्चंस करने के लिए ज़रूरी होती है। तो यहाँ पे मैं दो एक्सिस बना लेती हूँ, X axis and Y axis. And now यहाँ पर हमारे कर्व है और उससे रिलेटेड हमने ये लाइन बनाई है और यहाँ पे एक पॉइंट पी है, पी है जो इंटरसेक्शन पॉइंट है बना रहा है इसका। अब यहाँ पे इसके अलोंग ये होता है हमारा radial velocity. ये सिंपली ही मैं नॉलेज के लिए बना रही हूँ, इसमें मैं कोई ग्राफ नहीं बना रही, कुछ नहीं बना रही। बस मेरा मेन मोटिव है कि आपको रेडियल और transverse velocity के बारे में पता पड़े कि एक्चुअली होता क्या है। अब जो परपेंडिकुलर लग रहा है इसके वो है transverse velocity, यानी पी पॉइंट के अलोंग जो लगता है वो है रेडियल, और जो अलोंग वो परपेंडिकुलर लग रहा है वो है transverse velocity. And now they are perpendicular to each other, यानी कि इन दोनों के बीच में एंगल होगा 90 डिग्री का। अब इसी के साथ मैं आपको बता देती हूँ कुछ फॉर्मूले, जैसे radial velocity का हम पहले ले लेते हैं, तो it is equals to the d r over d t and it is the positive in the direction of r increasing. जैसे जैसे आर बढ़ता है वैसे वैसे हमारी radial velocity भी बढ़ती है, यानी इसकी वैल्यू बढ़ जाती है, यानी ये पॉजिटिव होता है। अब radial velocity के साथ हमारा एक और होता है transverse velocity, and it is equals to the r d theta over d t, d theta over d t, और ये पॉजिटिव होती है in the direction of theta increasing. जब हमारा थीटा बढ़ता है तो इसकी वैल्यू पॉजिटिव होती है। अब इन दोनों के ही ऊपर बेस्ड एक और फॉर्मूला होता है that is resultant velocity, जिसमें हम सिर्फ इन दोनों फॉर्मूले का यूज़ कर कर और एक नया फॉर्मूला बना देंगे। तो चलिए करके दिखाती हूँ। पहले हम radial velocity को लिख लेते हैं d r over d t, और एक साइड में लिख लेते हैं r d theta over d t. मैं इसे आपको समझा रही हूँ, रटवा नहीं रही, ताकि आपको रटा नहीं जाए, एग्जाम में भी आप बना लें आराम से, आपको ज़्यादा डाउट वो कन्फ्यूजन ना हो। तो ये हो गया हमारा रिजल्टेंट वेलोसिटी का फॉर्मूला। नाउ अब इसके बाद अब radial velocity की तरह ही रेडियल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला हम लिखेंगे।
Radial acceleration is equals to d square r. अब गाइस एक सेकेंड, मैं इसकी वर्किंग करके दिखा देती लेकिन मैंने नहीं दिखाई, डायरेक्ट फॉर्मूले ही लिखवा रही हूँ क्योंकि ये वीडियो मैंने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया है, जितना हमें एग्जाम में सिर्फ ज़रूरी होता है। अब इसमें जितने भी कंसेप्ट होते हैं सारे ही मैं थ्री स्टेप्स में करूँगी, थ्री स्टेप्स में ही कंप्लीट हो जाते हैं, जो कि मैं आपको क्वेश्चन जब शेयर करूँगी तो उसमें आपको करके दिखा दूँगी। D square r over d t square minus r d theta over d t का होल स्क्वायर। अब नाउ रेडियल एक्सेलरेशन के बाद transverse velocity की तरह ही एक होता है transverse acceleration. Acceleration that is equals to the, इसमें भी ज़्यादा हार्ड नहीं है, ये भी इजी सा फॉर्मूला है, that is one upon r d r, ये आर नहीं है, ये सिर्फ डी ओवर डी टी है, d over d t bracket r square d theta over d t. बस ये हो गया हमारा ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन। अब जैसे हमने रिजल्टेंट वेलोसिटी निकाला था, सेम एज इट इज इन दोनों की हेल्प से हम निकालेंगे resultant acceleration is equals to, अब इन दोनों को लिख लेते हैं। तो पहले radial acceleration that is d square r over d t square minus r d theta over d t का होल स्क्वायर, इसको पूरे का होल स्क्वायर। अब ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन को लिख लेते हैं, that is one upon r d over d t r square d theta over d t bracket close. अब इस पूरे का होल स्क्वायर, फिर बीच में प्लस का साइन, इन दोनों को ऐड करेंगे और होल रूट। बस इस तरह से हमारे ये सारे ही फॉर्मूले आपके सामने हैं, मैंने आपको सारे करके दिखा दिए हैं। अब मैं आपके साथ शेयर करूंगी इसी के ऊपर बेस्ड एक एग्जांपल और इन फॉर्मूलेज को अप्लाई करके दिखाऊंगी अपने इस क्वेश्चन में। तो हम एक क्वेश्चन ले लेते हैं, that is the velocity of a particle along and perpendicular. देखिए मैंने ये बताया था रेडियल और परपेंडिकुलर एक्चुअल में होता क्या है। तो यहाँ पर इसने बोला है कि वेलोसिटी है पार्टिकल की along and perpendicular to a radius vector from a fixed origin. ये एक फिक्स्ड ओरिजिन है ओ, यहाँ पे एक कर्व बना दिया, इसके अलोंग एक पी पॉइंट बनाएंगे। पार्टिकल की वेलोसिटी अलोंग एंड परपेंडिकुलर, यानी कि ये हो गई पार्टिकल की वेलोसिटी अलोंग में और ऊपर ये हो गई परपेंडिकुलर में। अब from a fixed origin, fixed origin ये हमने बना दिया ओ, एंड ये हो गई lambda r square and mu theta square, यानी जो radial velocity है यानी अलोंग है पार्टिकल की वेलोसिटी के, तो वो है लैम्डा आर स्क्वायर, और यहाँ पे लैम्डा और हमारे म्यू कांस्टेंट है दोनों ही।
तो फाइंड द पोलर इक्वेशन। अब सेकंड स्टेप क्या होता है, सबसे पहले तो हमें कुछ चीज़ें दे देते हैं, उसके बाद हमें फाइंड करवाते हैं। तो हमें फाइंड देखना होता है, हमें थ्री स्टेप्स में हम इससे क्लियर करेंगे। तो पहला क्या होता है कि कुछ चीज़ें दे देते हैं हमें, फिर उसके बाद जैसे पाथ ढूँढने के लिए दे दिया कि पाथ कैलकुलेट करो या रेडियल ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन वेलोसिटी का कैलकुलेट करो, तो हम इन फॉर्मूलेज को वहाँ लिख देते हैं और जो जो हमें वहाँ फॉर्मूले के अकॉर्डिंग मिलता है वो वो हम अप्लाई कर देते हैं। इस पूरे ही क्वेश्चन में इसका सॉल्यूशन दिया होता है, तो ये बिल्कुल भी टफ नहीं है, आप ध्यान से देखिएगा। तो, तो यहाँ बताया है कि find the polar coordinates of the path of the particle. हमें फाइंड करना है path of the particle, radial and transverse acceleration. हमें ये भी पता पड़ गया, यानी टू स्टेप्स हमारे यहाँ पे क्लियर हो गए, बस अब लिखने बाकी रह रहे हैं। देखिए हमें सेकंड स्टेप भी क्लियर, क्योंकि हमें ये, ये पता चल गया कि हमें ढूंढना क्या है एक्चुअल में और किस किस के फॉर्मूले हमें अप्लाई करने हैं। तो बस हमारा सॉल्यूशन यहीं पे ख़त्म हो गया, बस अब करके दिखाना रह रहा है। तो आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा, मैं करके दिखा देती हूँ कि यहाँ पे देखिए, इस पर ध्यान दीजिए कि रेडियस वेक्टर के अलोंग और परपेंडिकुलर है, अलोंग एंड परपेंडिकुलर, यानी कि Radial velocity और transverse velocity हमें गिवन है। तो लिख लेते हैं Radial velocity दैट इज कि क्या होता है, D R over D T है हमारा Radial velocity. बस हम पहला फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं और ये है हमारा लैम्डा आर स्क्वायर के इक्वल। तो ये हो गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन। अब नाउ सेकंड इक्वेशन हम कैसे बनाएँगे, यहीं पर बनाएँगे, सब कुछ क्वेश्चन में मिलेगा जी हाँ। तो सेकंड हो गई transverse velocity का फॉर्मूला लगा देंगे, जो हमारा सेकंड फॉर्मूला था, तो यहाँ लगाएँगे, वो है हमारा म्यू थीटा स्क्वायर के इक्वल। तो ये, ये देखिए हमारा second formula that is R D theta over D T, यहीं से देखकर लिख सकते हैं आप, and it is equals to the mu theta square जो हमें गिवन है, और यहाँ पे म्यू म्यू हमारा कांस्टेंट है जैसा कि हम सब जानते हैं, और यहीं से हमें मिल जाएगी हमारी सेकंड इक्वेशन। बस ये हो गया हमारा फर्स्ट स्टेप क्लियर। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट स्टेप में हमें सब कुछ मिल जाता है कि क्या क्या गिवन है। अब सेकंड स्टेप की बारी है, तो सेकंड स्टेप में हमें देखना होता है कि हमें क्या क्या ढूंढना है। तो सबसे पहले हमें ढूंढना है पाथ। हम एक एक करके इन सब चीज़ों को फाइंड कर देंगे। तो फॉर पाथ, यानी पाथ को फाइंड करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ से टी रिमूव करना पड़ता है, यानी कि फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड इक्वेशन से divide. We have to eliminate T between equation number one and equation number two, यानी इन दोनों इक्वेशन में से हमें ये डी टी जो लिखा है ये रिमूव करना है। और ये कैसे रिमूव होगा, हम इन्हें डिवाइड कर देंगे एक दूसरे से, यानी कि divide equation number one by equation number two, बस रिमूव कर देंगे। तो आएगा D R over D T upon R D theta over D T is equals to, अब ये दोनों वैल्यूज तो हो जाएगा lambda R square upon mu theta square. अब इन्हें सॉल्व आउट कर लेंगे, डी टी से डी टी कैंसिल हो जाएगा, बचेगा हमारा one upon R D R over D theta is equals to lambda R square upon mu theta square. ना अब इसके बाद है हमारा अगला काम, दैट इज वेरिएबल सेपरेबल। इसके बाद हम वेरिएबल्स को सेपरेट कर लेंगे।
यानी थीटा थीटा एक तरफ और आर वाले एक तरफ ले आएंगे। तो देखिए वेरिएबल सेपरेबल, ये आर आर इधर है तो हम एक तरफ ले आते हैं इन्हें सबको, तो ये हो जाएगा म्यू, म्यू इस तरफ आ जाएगा लेफ्ट साइड, तो mu upon R D R, और थीटा इधर चला जाएगा यानी कि डी थीटा, तो ये हो जाएगा lambda R square dot D theta और यहाँ पे थीटा स्क्वायर। अब ये जो आर स्क्वायर है ये भी इधर जाएगा लेफ्ट साइड, क्योंकि आर को ही तो हम सारे एक तरफ ले जा रहे हैं, तो ये हो जाएगा आर क्यूब। जब इधर जाएगा तो नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा, डिनोमिनेटर में जाएगा क्योंकि। तो अब वेरिएबल सेपरेट होने के बाद हमारा नेक्स्ट काम होता है दैट इज इंटीग्रेशन। अब इंटीग्रेशन कर देंगे इसका सिंपली, तो इसके बाद हमारा पाथ तो फाइंड हो जाएगा, कर लेते हैं उसे भी। नाउ इंटीग्रेटिंग, सबसे पहले mu upon are cube, in values को अच्छे से लिख लेते हैं। Integrating we have is equals to the lambda upon theta square dot d theta. बस ये थीटा सॉरी लैम्डा और म्यू तो यहाँ पे कांस्टेंट है तो ये ऐसे ही बाहर आ जाएंगे, म्यू बाहर आ जाएगा और वन अपॉन आर क्यूब का होगा इंटू माइनस का वन अपॉन आर, और जो इसकी पावर है क्योंकि आर नीचे है डिनोमिनेटर में है तो इसकी पावर माइनस होगी, यानी कि थ्री माइनस का वन, ऊपर होती तो प्लस होती, नीचे है तो माइनस। तो अब यहाँ पे भी लैम्डा बाहर आ जाएगा और हो जाएगा थीटा की, थीटा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो होगा माइनस वन अपॉन थीटा की पावर टू माइनस वन। अब यहाँ पे plus c that is arbitrary constant. अब यहाँ पे minus mu one upon R square is equals to minus theta की वैल्यू एक रह जाएगी और यहाँ पे आ जाएगा lambda plus c, c is an arbitrary constant. अब यहाँ पे इन्हें सॉल्व कर लेंगे, ये हो जाएगा लैम्डा अपॉन सी, यानी कि ना पॉजिटिव बना रहे हैं हम, तो इज इक्वल्स टू और म्यू अपॉन आर स्क्वायर हम ले आएंगे राइट साइड प्लस सी, और सी है हमारा यहाँ पे आर्बिटरी कांस्टेंट। जब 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 हम इंटीग्रेशन करते हैं तो उसमें अप्लाई करते ही करते हैं। अब इसके बाद पाथ तो हमारा फाइंड हो गया, this is our equation of path. अब देख लीजिए कितने इजी स्टेप्स में हमने पाथ फाइंड कर लिया। अब this is the equation of path of particle. अब नाउ इसके बाद हम देख लेते हैं हमें फाइंड करना है रेडियल एक्सेलरेशन और ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन। बस इसमें भी कुछ नहीं है, इनके फॉर्मूलेज को अप्लाई करिए और उनकी वैल्यूज पुट करिए और आंसर आ जाएगा। तो now radial acceleration, radial acceleration का फॉर्मूला होता है हमारा फोर्थ फोर्थ फॉर्मूला था। तो this is the d square r over d t square minus r d theta over d t का स्क्वायर। नाउ अब d square r over d t square कहाँ से निकलेगा, इन दोनों की वैल्यू पुट करनी है हमें। तो इसका अगर हम यानी फर्स्ट इक्वेशन का अपना डिफ्रेंशिएशन दो बार कर दें तो हमारा आ जाएगा d r over d t is equals to lambda r square था। इसका सेकंड डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आएगा d square r over d t square is equals to lambda और टू आगे आ जाएगा r dot d r by d t.
Is equals to lambda two r dot d r by d t की वैल्यू है हमारी लैम्डा आर स्क्वायर, तो इसे ऐसे ही लिख देंगे और फिर ये हो जाएगा two lambda square r cube. अब ये हो गई हमारी d square r over d t square की वैल्यू। अब d theta over d t की वैल्यू देखिए यहाँ से निकाल लेंगे, ये है हमें म्यू थीटा स्क्वायर, अब आर इसके साथ मल्टीप्लाई में है तो वो दूसरी साइड चला जाएगा, तो करते हैं two lambda square r cube minus r as it is लिख देंगे और d theta over d t, यानी यहाँ पे अगर d theta over d t निकालना है तो आर हम राइट साइड भेज देंगे और वो हो जाएगा mu theta square upon r का होल स्क्वायर। इसे सॉल्व आउट कर लेंगे, two lambda square r cube minus r और फिर हो जाएगा म्यू स्क्वायर थीटा की power four upon r square. अब आर से एक वैल्यू इसकी कट जाएगी, अब ये हमारा बचेगा two lambda square r cube minus mu square theta की पावर फोर अपॉन आर। ये हो गया हमारा रेडियल एक्सेलरेशन, सिंपल एज। अब नाउ इसके बाद नेक्स्ट है हमारा ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन। इसमें भी हमें कुछ नहीं करना, सिंपल फॉर्मूला पुट करना और उसके बाद कैलकुलेशन वैल्यूज को पुट करके। अब नाउ ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन का फॉर्मूला है, that is our fifth formula. तो नाउ पीछे से आप फिर देख सकते हैं, तो ये है one upon r d by d t r square d theta over d t. अब नाउ ये जो इसके अंदर ब्रैकेट में है, यानी d theta over d t की पहले वैल्यू पुट कर लेंगे, फिर क्योंकि डी बाई डी टी बाहर है तो अब बेसिक सी बात है कि नॉर्मल सी है कि हाँ अंदर हमें डिफ्रेंशिएशन ही करना है, तो इनकी वैल्यू पुट करने के बाद, इनकी कैलकुलेशन करने के बाद हम इनका डिफ्रेंशिएशन कर देंगे सिंपली एज। तो अब d by d t bracket r square d theta over d t क्या था हमारा, mu r square mu theta square upon r. तो अब यहाँ से आर से आर की वैल्यू कट जाएगी और बचेगा one upon r d by d t और आर म्यू थीटा स्क्वायर। अब म्यू तो हमारा कांस्टेंट है, ये बाहर आ जाएगा तो ये हो जाएगा म्यू अपॉन आर और d by d t r theta square. अब यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे प्रोडक्ट रूल, यानी एक को छोड़ेंगे और फिर एक दूसरे का डिफ्रेंशिएशन, फिर प्लस लगा के फिर एक को छोड़कर फिर दूसरे का डिफ्रेंशिएशन, तो हो जाएगा म्यू अपॉन आर। अब इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो हो जाएगा आर को एक बार छोड़ देंगे ऐसे ही डॉट, और थीटा स्क्वायर का करेंगे तो हो जाएगा टू थीटा डॉट थीटा का डिफ्रेंशिएशन तो d theta upon d t plus, अब इस बार हम थीटा स्क्वायर को छोड़ देंगे यानी कि आर का डिफ्रेंशिएशन तो d r by d t. अब ये वाला फॉर्म ये तो हो गया हमारा, इसके बाद इसे सॉल्व कर लेंगे, ये ये थीटा स्क्वायर है क्योंकि वहाँ थीटा था, ओमेगा नहीं है। अब इसके बाद यहाँ पे इसकी मल्टीप्लाई कर लेंगे, आर से आर कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा mu two theta dot d theta over d t D theta over d t तो हमारा mu theta square upon r था, प्लस इसकी वैल्यू हमने पुट कर दी और यहाँ पे theta square d r by d t की वैल्यू भी थी हमारी लैम्डा आर स्क्वायर, तो इसे सॉल्व आउट कर लेंगे। ये हो जाएगा two mu the two mu square theta square upon r plus theta square lambda r square. Just a minute guys, I think we have done something wrong. Just a minute, पीछे देख लेते हैं एक मिनट। देखिए मुझे लग रहा है यहाँ देखिए, हाँ म्यू अपॉन आर जो है ये बाहर है ब्रैकेट के, तो इसके अंदर मल्टीप्लाई होगी, यानी ये जो डिफ्रेंशिएशन हुआ है इसके अंदर ये बाहर है, म्यू अपॉन आर तो हमने बाहर निकाल लिया था, तो ये बाहर है, यानी ये दोनों के साथ ही मल्टीप्लाई होगा जो ब्रैकेट में है। तो हम इसे दोबारा कर लेते हैं, जाएगा म्यू, इसे हम इग्नोर करेंगे, इग्नोर कर लेना गाइस। अब now mu r upon r dot two theta dot d theta over d t plus, अब इसकी मल्टीप्लाई इसके अंदर भी करनी है, ये चीज़ बहुत ध्यान से करिएगा गाइस, यहीं पे दिक्कत हो जाती है सबसे ज़्यादा जब पेज पलटे जाते हैं तो। अब mu upon r theta square lambda r square, अब आर से आर यहाँ कैंसिल हो जाएगा और बचेगा mu dot two theta d theta over d t हमारा mu theta square upon r plus mu upon r. अब आर आर यहाँ से भी कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा थीटा स्क्वायर लैम्डा, और ये हमारा कैलकुलेट करेंगे पूरा तो हो जाएगा टू थीटा अपॉन आर और म्यू स्क्वायर थीटा, थीटा भी यहाँ पे क्यूब हो जाएगा plus mu theta square lambda. अब ये हो गया हमारा answer, this is the transverse acceleration. एक आर यहाँ पे भी था और एक आर यहाँ पे बचेगा और ये है हमारा थीटा क्यूब। तो this is our complete answer, that is transverse acceleration. अब आप लोग देख सकते हैं, मैं क्वेश्चन को एक बार और दिखा देती हूँ आपको कि हमें क्वेश्चन में एक्चुअल में mechanics के क्वेश्चन इतने हार्ड नहीं होते जितने दिखते हैं, यानी ये थ्री स्टेप्स में होता है। हमारा फर्स्ट स्टेप सबसे पहले होता है कि हमें क्वेश्चन में ही इन सब की वैल्यूज़ गिवन होती हैं जो हमें फॉर्मूले के अकॉर्डिंग पूरी फाइंड करनी होती है, थोड़ी सी हिंट में दी होती है तो हमें वो कैलकुलेट करनी होती है। फिर उसके बाद हमें सेकंड होता है हमारा कि हमें फाइंड क्या क्या करना है, तो यहाँ करना था पाथ, रेडियल, ट्रांसवर्स, तो हमें ये चीज़ फाइंड करनी थी। और थर्ड स्टेप हमारा होता है कि हम इन्हें फॉर्मूले को पुट करें और उनकी वैल्यूज़ जैसे d theta over d t और d r over d t ये सब मांगा जाता है, या फिर d square r over d t square, ये तो कॉमन सेंस है कि हमें भाई d square r over d t square मांगा है तो ये पुट करना है। तो इस तरह से इन वैल्यूज़ को पुट कर दें और बहुत सिंपल है। देखिए इसमें ज़्यादा टफ कुछ भी नहीं था, बस थोड़ा सा दिमाग ही लगाना है। अब रेडियल एक्सेलरेशन का ये हो गया, ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन ये हो गया। और यहाँ पे जो गलती हुई थी ये आप भी ध्यान रखें कि आपसे ना हो, क्योंकि एग्जाम में तो जल्दी जल्दी होता है तो कुछ ना कुछ दिक्कत आ ही जाती है, है ना। Thank you so much guys. जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर सब कर दें। Bye bye.